Hello friends, मेरा नाम है विपिन सिंह और आज हम आप हम लोग देख रहे हैं चैनल Thakur publication और हम लोग पढ़ने जा रहे हैं subject U P B Com second sem का financial accounting, जो कि N E P syllabus based है। इसमें हम लोग पढ़ रहे थे इसमें हम लोग पढ़ रहे थे जो है चैप्टर departmental accounting. इसमें हम लोग पढ़ चुके थे meaning, objectives, importance, advantages, methods part A में। पार्ट बी में हम लोग ने पढ़ा था allocation and apportionment of expenses. Part C में हम लोगों ने पढ़ा था इंटर डिपार्टमेंटल ट्रांसफ़र और अब पार्ट डी में हम लोग पढ़ रहे हैं प्रॉब्लम्स ऑफ departmental accounting. इसमें हम लोग क्या टॉपिक्स डिस्कस करेंगे? इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे problems of department accounting with balance sheet. पहले हम लोग ने जनरल करे थे, जनरल क्वेश्चंस करे थे जिसमें हम लोगों ने सिर्फ इंटर डिपार्टमेंट ट्रांसफ़र करा था, उसके कॉस्ट प्राइस पे करा था। दूसरा न्यूमेरिकल का था हम लोग इनवॉइस प्राइस पे करा था। अब हम लोग करेंगे जिसमें जो है डिपार्टमेंट अकाउंट बनाएंगे, जिसमें हम लोग बैलेंस शीट बनाएंगे। इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम लोग general profit and loss account भी इसमें क्रिएट होता है। तो general profit and loss account होता क्या है? सम एक्सपेंसेस, इसको हम लोग कब बनाते हैं? Some expenses can not be apportioned and no basis of apportionment is practicable. For instance, interest on loan, income tax, salary to general manager, share transfer expenses, bank charges, audit fees etcetera. Here these expenses are safely to be transferred to general profit and loss account. तो इसमें कहना क्या चाह रहा है कि कुछ जो है एक्सपेंसेस या इनकम्स होते हैं जो हम लोग अपॉर्शनमेंट नहीं कर सकते, जो हम लोग बिल्कुल भी जो है उसको किसी बेसिस पे डिवाइड नहीं कर सकते हैं। तो उसको हम लोग क्या करते हैं, उसको हम लोग क्या general profit and loss account में उसको हम लोग उसमें इनपुट कर देते हैं। जैसे क्या हो सकता है, जैसे कि लोन पे इंटरेस्ट हुआ, इसको हम लोग किसी पे अपॉर्शनमेंट नहीं कर सकते किसी बेसिस पर। इनकम टैक्स हो गया, वो किसी बेसिस पर अपॉर्शनमेंट नहीं हो सकता है। जनरल मैनेजर की सैलरी हो गई, या कोई शेयर ट्रांसफ़र एक्सपेंसेस हो गया, या कोई बैंक चार्जेस हो गया। अगर किसी क्वेश्चन में मेंशन है कि हम लोग उसमें अपॉर्शनमेंट इस रेशियो में करना है, तब हम तभी हम लोग उसको अपॉर्शनमेंट कर सकते हैं, वरना ऐसे ये जो है general profit and loss account में ट्रांसफ़र हो जाएगा। Similarly, income of general nature such as interest on call in arrears, interest on investment, fees on share transfer etcetera credited to general profit and loss account. तो ऐसे कोई भी जनरल नेचर की इनकम जैसे हो सकती है कॉल्स इन अरियर्स पे interest, interest on investment, investment को भी इंटरेस्ट मिल रहा है, या कोई शेयर ट्रांसफ़र पे हम लोग को फीस मिल रही है, तो ये सब भी जो क्रेडिट हो सकती है किस पे, general profit and loss account में। ऊपर वाली होती है डेबिट में और ये हो रही है क्रेडिट में। तो आइए अब इस, इस बेसिस पे हम लोग एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं जिसमें हम लोग बनाएंगे general profit and loss account.
general <clears throat> balance sheet. तो आइए अब देखते हैं क्वेश्चन क्या बोल रहा है। For example nine example, a company has two departments P and Q. Based on the furnished particulars, you are required to prepare the trading prof trading account, general profit and loss account and balance sheet for the year ended on thirty first December two thousand twenty one. मतलब कि दो कम दो डिपार्टमेंट्स है एक कंपनी के अंदर, P and Q, और उनके क्या इंफॉर्मेशन दे रखी गई है कि हम लोग को इसमें बनाना है डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट और general profit and loss account और बैलेंस शीट। अगर general profit and loss account ना ना बोला गया होता तो हम लोग departmental trading and profit loss account बनाते, पर इसमें बोल दिया गया है कि general profit and loss account भी इसमें बनाना है और किस डेट को बनाना है, thirty first December twenty one जब एंडेड हो रहा है। तो इसमें हम लोग को क्या दे रखा गया, पर्टिकुलर्स दे रखा गया है। पर्टिकुलर्स में क्या दे रखा गया, कैपिटल दे रखे गए थ्री लाख की, लैंड एंड बिल्डिंग दे रखी गई वन ट्वेंटी फाइव लाख की, फर्नीचर दे रखा है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, opening stock P and Q का दे रखा गया thirty and forty thousand. Purchases बता रखी है, परचेजेस है पी की और क्यू की ten lakh and fifteen lakh. Sales दे रखी है पी एंड क्यू की twenty lakh and thirty two lakh. General expenses बता रखा गया फोर्टीन लाख का, डेप्टर्स है टू लाख का, क्रेडिटर्स है वन लाख के, ड्राइंग्स है टू एटी लाख का, बैंक है टेन लाख का, और टोटल है दोनों का debit credit side fifty six lakh का। एडिशनल इन्फॉर्मेशन क्या दे रखी गई है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन देखिए, closing stock held with department P is amount to rupees one lakh one lakh thirty thousand. मतलब पी के पास जो भी क्लोजिंग स्टॉक बचा हुआ है वो कितने का है, वन लाख थर्टी थाउजेंड का। तो यहाँ पे हम लोग एक जगह लिख लेते हैं department closing stock department P का और डिपार्टमेंट क्यू का, ये कितना है, ये है वन लाख थर्टी थाउजेंड। आगे क्या बोला गया, this amount comprises the stock of forty thousand that has been transfer to the department Q by the department P by the department Q. मतलब कोई एक अमाउंट है स्टॉक जो है फोर्टी थाउजेंड का, वो डिपार्टमेंट पी को ट्रांसफ़र हुआ है, किससे, डिपार्टमेंट क्यू से ट्रांसफ़र हुआ है। तो एक ये इंटर डिपार्टमेंटल ट्रांसफ़र हो गया, तो उसमें जो है जो भी स्टॉक बचा है फोर्टी थाउजेंड का, तो मतलब कि ये जो इंटर डिपार्टमेंट ट्रांसफ़र हुआ है वो है फोर्टी थाउजेंड का। Closing stock held with department Q is amount to rupees two lakh sixty thousand. तो ऐसे क्यू के पास अब कितनी है, टू लाख सिक्सटी थाउजेंड।
This amount comprises the stock of ninety thousand that has been transferred to the Q by the department P. तो इसमें जो है एक अमाउंट है नाइन्टी थाउजेंड का, वो ट्रांसफर्ड हुआ है डिपार्टमेंट क्यू को डिपार्टमेंट पी से। तो इन्होंने जैसे क्यू और पी, तो हम लोगों ने पहले देखा कि डिपार्टमेंट पी के पास जो भी स्टॉक है फोर्टी थाउजेंड वो मिला है डिपार्टमेंट क्यू से फोर्टी थाउजेंड का, और this amount comprises the stock of, दूसरे में बोला गया है has been transfer to the department Q by the department P. तो डिपार्टमेंट पी ने डिपार्टमेंट क्यू को ट्रांसफर करा कितना, नाइन्टी थाउजेंड का क्लोजिंग स्टॉक, जो इसमें से एक पोर्शन है छोटा सा। और नेक्स्ट क्या बोला गया, sales of department P comprises the goods of twenty two lakh transfer to department Q and the sales of department Q comprises the goods of three lakh transfer to department P. मतलब कि डिपार्टमेंट पी ने जो सेल्स करी है जो कि दो लाख की है वो ट्रांसफ़र करी है डिपार्टमेंट क्यू को, और जो सेल्स हुई है डिपार्टमेंट क्यू की थ्री लाख की वो ट्रांसफर्ड हुई है डिपार्टमेंट पी को। तो सेल्स भी हुई है, क्यू और पी ने एक दूसरे को ट्रांसफ़र करी है, कितने की हुई है, क्यू को ट्रांसफ़र हुई है दो लाख रुपए इसकी, और डिपार्टमेंट पी ने क्यू को ट्रांसफ़र करी है थ्री लाख। ठीक है, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन क्या दे रखी गई है, closing stock held with department P comprises the goods of ten thousand received from the department Q at cost price and the closing stock held with department Q comprises the goods of fifteen thousand received from the department P at cost price. तो जो भी क्लोजिंग स्टॉक डिपार्टमेंट पी के प्राइस डिपार्टमेंट पी के पास पड़ा हुआ है वो कितने का है, टेन थाउजेंड का, जो कि डिपार्टमेंट क्यू से रिसीव्ड हुआ है कॉस्ट प्राइस पर। और क्लोजिंग स्टॉक जो भी डिपार्टमेंट क्यू के पास पड़ा हुआ है फिफ्टीन थाउजेंड का, वो रिसीव्ड हुआ है डिपार्टमेंट पी से एट कॉस्ट प्राइस। अगर कोई भी जो है डिपार्टमेंट एक दूसरे दूसरे डिपार्टमेंट को ट्रांसफ़र करता है और लास्ट में उसके पास स्टॉक बचा रह जाता है तो और उसको सेल नहीं कर पाता है, तो उसमें उसको हम लोग ने जैसे पढ़ा था कि वो स्टॉक रिजर्व में चला जाता है, क्योंकि उसमें भी कुछ प्रॉफिट का पोर्शन होता है जो उसको जो सेल नहीं कर पाता है रिसीविंग डिपार्टमेंट, और वो दूसरे डिपार्टमेंट के लिए क्या बन जाता है, एक ओपनिंग स्टॉक बन जाता है नेक्स्ट ईयर के लिए, क्योंकि वो उस नेक्स्ट ईयर में उसको सेल करेगा। तो डिपार्टमेंट पी और डिपार्टमेंट क्यू के पास ओपनिंग स्टॉक हो जाएगा टेन थाउजेंड का और क्यू के पास हो जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड का। और नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट में क्या एडिशनल इंफॉर्मेशन हम लोग को दे रखी है कि the rate of depreciation charged on land and building is five percent per year and on furniture is ten percent per year. तो मतलब जो भी लैंड एंड बिल्डिंग पे डेप्रिसिएशन लगेगा रेट का वो होगा फाइव परसेंट और जो फर्नीचर पे लगेगा वो होगा टेन परसेंट ईयरली। हम लोग पढ़ने जा रहे हैं डिपार्टमेंट। अब हम लोग बढ़ते हैं सोल्यूशन की ओर। हम लोगों ने फॉर्मेट बना दिया डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट का। किस ईयर के लिए बढ़ा रहे हैं हम लोग? Thirty one thirty first December two thousand twenty one के लिए। हम लोगों ने बना दिया डेबिट और क्रेडिट साइड, पर्टिकुलर्स लिख दिया है, पी एंड क्यू लिख दिया, डिपार्टमेंट्स दो डिपार्टमेंट्स हैं। तो अब हम लोग जो है ग्रॉस प्रॉफिट निकालेंगे। तो ट्रेडिंग अकाउंट में हम लोग ग्रॉस प्रॉफिट निकालने के लिए क्या क्या इनपुट करते हैं, उसमें मेनली हम लोग को चाहते हैं opening stock, purchases, sales, closing stock और अगर अदर इंफॉर्मेशन अगर हम लोग के पास गिवन है। तो इसमें हम लोग को क्या दे रखा गया है, तो यहाँ पर हम लोग को दे रखी है परचेजेस दे रखे गए, ओपनिंग स्टॉक दे रखे गए है, ओपनिंग स्टॉक दे रखे गए पी एन क्यू की thirty thousand and forty thousand, तो वो हम लोग यहाँ पे इनपुट कर लेते हैं। Thirty thousand and forty thousand total हो गया सेवेंटी थाउजेंड। और क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है, परचेजेस दे रखे गए ten lakh and fifteen lakh की, तो हम लोगों ने परचेजेस लिख लिया ten lakh and fifteen lakh, total twenty five lakhs की। उसके बाद हम लोग को सेल्स दे रखी है पी एन क्यू की twenty lakh and thirty two lakhs, तो वो हम लोग लिख ले twenty lakhs and thirty two lakhs, total हो गए फिफ्टी टू लैक्स की। क्लोजिंग स्टॉक हम लोग को गिवन है, क्लोजिंग स्टॉक हमने निकाला था one lakh thirty thousand, two lakh sixty thousand का, जो एडिशनल फॉर्मेशन में गिवन था, तो वो हम लोग ने नोट कर लिया है। तो टोटल उसका हो गया थ्री लैक्स नाइन्टी थाउजेंड का। और कोई अदर इन्फॉर्मेशन गिवन है नहीं हम लोगों को जो हम लोग को ट्रेडिंग अकाउंट्स में इनपुट करेंगे। तो उसके बाद हम लोग टोटलिंग कर, कर लेते हैं। पी की टोटल आ रही है twenty one lakh thirty thousand और क्यू की आ रही है thirty four lakh sixty thousand, जो मुझे लग रहा है कि डेबिट साइड ओपनिंग ऑफ परचेजेस से जो है ज़्यादा है। तो अब हम लोग इसको जो है बैलेंस करने के लिए, इसको प्रॉफिट निकालने के लिए डिडक्ट कर लेते हैं। तो twenty one lakh thirty thousand में से हम लोग thirty thousand ten lakhs deduct कर लेते हैं, तो टोटल आ गया इलेवन लैक्स का। अब thirty four lakh and sixty thousand में से हम लोग ओपनिंग स्टॉक फोर्टी थाउजेंड और परचेजेस डिडक्ट कर लेते हैं, तो हम लोग को क्यू का ग्रॉस प्रॉफिट आ जाएगा nineteen lakhs and nineteen lakh twenty thousand, total हो जाएगा इसका thirty thirty lakhs twenty thousand का। तो अब इसके बाद हम लोग को बोला गया था general profit and loss account बनाने के लिए। तो जनरल हम जैसे हम लोग को पता है कि हम लोग डिस्कस कराते हैं जनरल प्रॉफिट लॉस अकाउंट हम लोग क्यों बनाते हैं, अगर कोई भी चीज़ें हम लोग को ऐसी एक्सपेंसेस या इनकम्स गिवन है जो कि अपॉर्शमेंट नहीं हो सकती प्रैक्टिकेबल कहिए कि वो प्रैक्टिस में नहीं है, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, उसको हम लोग जो है general general profit loss account में इनपुट कर देते हैं। अगर इन्फॉर्मेशन गिवन होती, उसको किसी पे इंफॉर्मेशन बताया गया होता है कि हाँ इसको एलोकेट करना ही करना है इस रेशियो में, तब हम लोग इसको अपॉर्शनमेंट करते। पर इसमें अब कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है, तो हम लोग जो है इसको जनरल प्रॉफिट लॉस अकाउंट में इनपुट कर देंगे। तो हम लोग को जनरल एक्सपेंसेस दे रखी गई फोर्टीन लैक्स की, तो यहाँ पे हम लोग जनरल एक्सपेंसेस लिख दिया है जनरल प्रॉफिट लॉस अकाउंट में फोर्टीन लैक्स की। डेप्रिसिएशन हम लोग को जैसे गिवन था, डेप्रिसिएशन हम लोग को बोला गया था कि जो लैंड एंड बिल्डिंग डेप्रिसिएशन होगा फाइव परसेंट पर ईयर और फर्नीचर होगा टेन परसेंट पर ईयर। तो हम लोग ने जो है यहाँ पे लैंड एंड बिल्डिंग और फर्नीचर पे जो है डेप्रिसिएशन निकाल लिया है। लैंड एंड बिल्डिंग पे five percent depreciation one lakh twenty twenty five thousand पे निकाला था, उस पर पाँच परसेंट निकाल लेंगे तो ये आ जाएगा आपका six thousand two hundred and fifty. और ऐसे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जो कि फर्नीचर पे हम लोग निकालेंगे टेन परसेंट डेप्रिसिएशन, तो ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो ये हम लोग ने यहाँ पे नोट डाउन कर लिया है। डेप्रिसिएशन टोटल आएगा इसका eighty seven eight thousand seven hundred and fifty. अब हम लोग यहाँ पे अनरियलाइज प्रॉफिट निकालेंगे, एक क्लोजिंग स्टॉक पे निकलेगा, एक ओपनिंग स्टॉक पे निकलेगा। निकालने के लिए पहले हम लोग ग्रॉस प्रॉफिट निकाल लेते हैं पी एंड क्यू का अलग अलग। तो हम लोग ने <clears throat> P का हम लोग ने प्रॉफिट निकाला था ग्रॉस प्रॉफिट में इलेवन लैक्स और क्यू के निकाला था नाइनटीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। जैसे हम लोग को पता है कि ग्रॉस प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है gross profit upon sales into hundred. तो ग्रॉस प्रॉफिट पी की हम लोग निकली कितनी लिख ली इलेवन लैक्स, सेल्स है पी की ट्वेंटी लैक्स, तो इसका टोटल आ जाएगा डिवाइड करने के बाद फिफ्टी फाइव परसेंट। क्योंकि यह प्रॉफिट ग्रॉस प्रॉफिट निकाला था नाइनटीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का, उसकी सेल्स दे रखी है थर्टी टू लैक्स की, उसको हम लोग फॉर्मूला में इनपुट कर देंगे, टोटल आ जाएगा सिक्सटी परसेंट। अब हम लोग अनरियलाइज प्रॉफिट निकालते हैं ओपनिंग स्टॉक पे। जैसे हम लोगों ने इंफॉर्मेशन जैसे हम लोगों ने देखा था यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन में बोला गया था कि यहाँ पर फोर्थ पॉइंट में कि closing stock held department Q comprises the goods of ten thousand receive from department Q at the cost price and closing stock held with department Q comprises the goods of fifteen thousand. तो यहाँ पर हमने देखा था कि जो भी डिपार्टमेंटल रिसीविंग डिपार्टमेंट पास जो है कोई भी स्टॉक उतने का बचा रह जाएगा तो वो नेक्स्ट ईयर उसको सेल करेगा, तो उसके लिए वो क्या आ जाएगा, ओपनिंग स्टॉक हो जाएगा। तो ऐसे दोनों डिपार्टमेंट एक दूसरे को जो है सेल्स करा है तो वो उनके लिए नेक्स्ट ईयर के लिए क्या हो जाएगा, ओपनिंग स्टॉक जो होगा टेन थाउजेंड और फिफ्टीन थाउजेंड का।
तो हम लोग अनरियलाइज्ड प्रॉफिट उस ओपनिंग स्टॉक पे निकाल लेते हैं। तो पी का हो गया का गिवन था ओपनिंग स्टॉक टेन थाउजेंड हो जाएगा और क्यू का फिफ्टीन थाउजेंड। पर यहाँ पे क्यू का सिक्सटी परसेंट था जो उसने कुछ बेचा था उसको, तो पी के पास उस ओपनिंग स्टॉक में कितना उस प्रॉफिट हम लोग निकालेंगे सिक्सटी परसेंट। तो टेन थाउजेंड में से उसको सिक्सटीन परसेंट हम लोग जो है निकालेंगे तो टोटल कितना आ जाएगा सिक्स थाउजेंड का। ऐसे ही यहाँ पे फिफ्टी फाइव परसेंट पी का जो है क्यू के पास ओपनिंग स्टॉक में कितना परसेंटेज जो है प्रॉफिट बचा रह गया है, तो फिफ्टीन थाउजेंड में से फिफ्टी फाइव परसेंट उसको कर लेंगे तो टोटल आ जाएगा हम लोग का eight thousand two hundred fifty. तो total unrealised profit opening stock पे कितना हो जाएगा six thousand plus eighty eight thousand two hundred fifty, total हो जाएगा fourteen thousand two hundred fifty. तो ये हम लोगों ने अपने general profit and loss account में यहाँ पे हम लोग ने लिख लिया है। डिपार्टमेंट पी का हम लोग ने निकाला था सिक्स थाउजेंड, डिपार्टमेंट क्यू का निकाला हमने eight thousand two hundred fifty, total fourteen thousand two hundred and fifty. अब अनरियलाइज्ड स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक में जो है कितना उन लोग के पास अनरियलाइज्ड प्रॉफिट हम लोग के पास बच गया है, तो उसको निकालने के लिए हम लोग देख लेते हैं। तो जैसे हम लोग देखा था कि यहाँ पे जो है कुछ पोर्शन बाकी था क्लोजिंग स्टॉक में जो सेल करा गया था, तो पी के पास था फोर्टी थाउजेंड और क्यू के पास था नाइन्टी थाउजेंड का। तो उस क्लोजिंग स्टॉक में पी पी क्यू का जो है सिक्सटी परसेंट था और और पी का था फिफ्टी फाइव परसेंट। तो पी के फोर्टी थाउजेंड क्लोजिंग स्टॉक में से उसका सिक्सटी परसेंट उसको हम लोग हटा लेते हैं तो टोटल आ जाएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड का। ऐसे क्यू के nine closing stock ninety thousand में से पी ने जो उसको सेल करा था गुड्स, तो उसमें उसका प्रॉफिट परसेंटेज कितना था फिफ्टी फाइव परसेंट। तो अगर हम लोग उसको डिडक्ट कर लेते हैं टोटल आ जाएगा forty nine thousand five hundred. तो total unrealised profit on closing stock कितना हो जाएगा twenty four thousand plus forty nine thousand five hundred, total seventy three thousand five hundred का। तो वो उसको हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। अनरियलाइज्ड प्रॉफिट यहाँ पे हमने नोट डाउन यहाँ पर हमने लिख लिया है। तो डिपार्टमेंट पी का ट्वेंटी फोर थाउजेंड और डिपार्टमेंट क्यू का forty nine thousand five hundred, total हो गया seventy three thousand five hundred का। तो अब हम लोगों ने सारी एडिशनल इंफॉर्मेशन यूज़ कर ली है और यहाँ पे हम लोग एक एडिशनल इंफॉर्मेशन बाकी रह गई है, जो कि यहाँ पे बोला गया था कि सेल्स और डिपार्टमेंट पी ने जो के पास जो भी गुड्स है टू लाख का ट्रांसफ़र किया था क्यू को और सेल्स करी गई थी comprise the goods of three lakh transfer to department P. तो इसका हम लोगों ने यूज़ नहीं करा। तो इसका हम लोगों ने यूज़ क्यों नहीं करा है? इसका यूज़ हम लोगों ने इसलिए नहीं करा है क्योंकि यहाँ पे जो है Stock reserve for unrealised profit on inter department sales is computed only for unsold stock. जो भी अनरियलाइज्ड प्रॉफिट या स्टॉक रिजर्व होता है इंटर डिपार्टमेंट ट्रांसफर में सेल्स होता है, वो किस पे निकलता है, अनसोल्ड स्टॉक में निकलता है। पर यहाँ पे जो है ऑलरेडी सेल्स हो चुकी है, तो इस वजह से हम लोग उसको जो है कंसिडर नहीं करेंगे, तो इसलिए हम लोग उसको कंसिडर बिल्कुल नहीं करा है। तो अब हम लोग यहाँ पे जो है डायरेक्ट उसका net profit and loss account हम लोग निकाल लेते हैं। तो यहाँ का टोटल हो जाएगा थर्टी लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अच्छा हाँ, तो total thirty lakh twenty twenty thousand हो गया और fourteen thousand two hundred fifty इसको हम लोग का एडिशन कर लेंगे तो टोटल हो गया thirty lakh thirty four thousand two hundred fifty. इसमें से हम लोग डिडक्ट कर लेते हैं जनरल एक्सपेंसेस फोर्टीन लाख का, depreciation eight thousand seven hundred fifty का, अनरियलाइज्ड अकाउंट जो कि हम लोग का seventy three thousand five hundred का, टोटल हम लोग का नेट प्रॉफिट आ जाएगा कितना, fifteen lakh fifty two thousand. तो हम लोग का अब बेसिकली ग्रॉस प्रॉफिट हम लोग का निकाल लिया, जनरल प्रॉफिट लॉस अकाउंट में से हम लोग नेट प्रॉफिट निकाल लिया। अब हम लोग बनाएंगे किसके, बैलेंस शीट के ऊपर बढ़ेंगे। शीट को बढ़ते हैं तो बैलेंस शीट हम लोग को पता है हम लोग न्यू शेड्यूल थ्री के अकॉर्डिंग बनाते हैं वर्टिकल फॉर्मेट में। तो यहाँ पर हम बैलेंस शीट लिख लिया है, किस समय बना रहे हैं, as at thirty first December twenty one में बना रहे हैं। पर्टिकुलर्स हम लोग ने लिख लिया है, इसमें equity liabilities, share holder funds हम लोग को गिवन क्या था आप क्वेश्चन में, क्वेश्चन में हम लोग को जो है बैलेंस शीट के लिए कैपिटल चाहिए होती है, तो कैपिटल हम लोग के पास कितनी गिवन है, थ्री लैक्स की। तो यहाँ पे हम लोग ने शेयर कैपिटल कैपिटल लिख ली है थ्री लैक्स की। नोट्स अकाउंट बनाएंगे हम लोग, और कुछ तो नहीं है कैपिटल में। यहाँ पे जो है ड्राइंग्स दे रखी है टू लाख एटी थाउजेंड की, तो यहाँ पे जो है कंपनी के ओनर ने जो है ड्राइंग्स ली होगी कुछ कैपिटल में से, तो हम लोग उसको डिडक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने शेयर कैपिटल निकाले, कैपिटल थ्री लाख में से drawings two lakh eighty thousand deduct कर लिया है, तो टोटल कितना आया ट्वेंटी थाउजेंड। तो हमने ट्वेंटी थाउजेंड शेयर कैपिटल में यहाँ पे नोट डाउन कर लिया है। रिजर्व सरप्लस हम लोग ने नेट प्रॉफिट निकाला था कितना, fifteen lakh fifty two thousand का। स्टॉक रिजर्व, ओपनिंग स्टॉक हम लोग, क्लोजिंग स्टॉक हम लोग का पास टोटल कितना था, seventy three thousand five hundred का, seventy three thousand five hundred का। इसमें से opening stock fourteen thousand two hundred fifty हम लोग डिडक्ट कर लेंगे।
यहाँ पे नेट प्रॉफिट या stock reserve seventy three thousand five hundred में से fourteen thousand two hundred fifty हम लोग डिडक्ट कर लेंगे। क्यों डिडक्ट करेंगे? क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक तो लास्ट का बाकी रह गया है और उसमें से जो है नेक्स्ट ईयर में जो है नेक्स्ट ईयर में fourteen thousand two hundred fifty का प्रॉफिट हम लोग जो है यहाँ पे बेच देंगे। तो यहाँ पे इस वजह से हमको डिडक्ट कर लेंगे तो टोटल कितना आएगा fifty nine thousand two hundred fifty का। तो टोटल हम लोग डिडक्ट करने के बाद आ रहा है sixteen lakh sixteen lakh eleven thousand two hundred fifty addition करने के बाद। <clears throat> तो नेट प्रॉफिट और स्टॉक रिजर्व एडिशन करने के बाद टोटल आया sixteen lakh eleven thousand two hundred fifty. अब हम लोग ने यहाँ पे इसको नोट डाउन कर लिया है। Surplus sixteen lakh eleven thousand two hundred and fifty, ठीक है। नॉन करंट लाइबिलिटीज हम लोग को कुछ कुछ गिवन नहीं है। करंट लाइबिलिटीज में हम लोग को क्या दे रखा गया है, क्रेडिट करंट लाइबिलिटीज में क्रेडिटर्स आते हैं जो हम लोग को दे रखे गए हैं वन लाख के। तो यहाँ पे हम लोग ने वन लाख उसको इनपुट कर लिया है। तो टोट और कुछ इन्फॉर्मेशन तो आएगी नहीं यहाँ पे, इक्विटी लाइबिलिटीज़ में और कुछ तो गिवन नहीं है। तो टोटल हो जाएगा हम लोग का seventeen lakh thirty one thousand two hundred and fifty. अब असेट साइड्स में क्या आएगा, एसेट साइड्स में टेंजिबल एसेट्स हम लोग को दे रखे हैं, सिर्फ land and building and furniture दे रखा गया है। उस पर हम लोग ने डेप्रिसिएशन लगाया था तो वो हम लोग देख लेते हैं। One lakh twenty five thousand depreciation लगाया था, one lakh twenty five thousand पे फाइव परसेंट था, टोटल आया था six two five zero, total आया था one lakh eighteen thousand seven hundred fifty उसमें डिडक्ट करके। फर्नीचर था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का, उसमें डेप्रिसिएशन लेस करेंगे, टोटल आएगा twenty two thousand five hundred. तो इन दोनों का एडिशन करने के बाद लैंड एंड बिल्डिंग, तो ये हम लोग का जो है टोटल आएगा tangible assets one lakh forty one thousand two hundred fifty, ये हम लोग ने नोट डाउन कर लिया है। इनटेंजिबल एसेट्स या गुडविल या ऐसा कुछ हम लोग के पास गिवन नहीं है तो हम लोग उसको भी नील कर दिया है। करंट इन्वेस्टमेंट हम लोग ने नील कर दिया है। करंट असेट्स में आ जाते हैं, करंट असेट्स में हम लोग को इन्वेंट्रीज दे रखी गई थी, क्लोजिंग स्टॉक ही हम लोग बेसिकली लिखेंगे। तो क्लोजिंग स्टॉक डिपार्टमेंट पी और क्यू की कितनी थी, one lakh thirty thousand, two lakh sixty thousand, total three lakh ninety thousand, वो हम लोग ने यहाँ पे नोट डाउन कर ली है। और क्वेश्चन में हम लोग को क्या दे रखा था, लाइबिलिटी साइड डेप्टर्स दे रखे गए जिन लोग को पे करना है टू लाख का, तो वो हम लोग ने यहाँ पे नोट डाउन कर लिया टू लाख के डेप्टर्स करंट असेट्स में। और क्या दे रखा, cash and cash equivalents क्वेश्चन में दे इंफॉर्मेशन है देखिए टेन लाख टेन लाख की, तो वो हम लोग ने यहाँ पे नोट डाउन कर ली है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स में बैंक टेन लाख की, और कुछ सारी इन्फॉर्मेशन मैंने नोट डाउन कर ली है। अब इसका टोटल कर लेते हैं। टोटल इसका भी आ जाएगा one lakh forty one thousand two hundred fifty, three lakh ninety thousand, two lakh और टेन लाख, टोटल आ जाएगा seventeen lakh thirty one thousand two hundred fifty. तो यहाँ पे बेसिकली फर्स्ट, तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या निकाला, यहाँ पे हम लोगों ने पहले ट्रेडिंग अकाउंट बनाया, फिर हम लोग general profit and loss account बनाया और उसके बाद बनाया बैलेंस शीट। तो यहाँ पे हम लोग का फर्स्ट प्रॉब्लम ख़त्म होती है। हम लोग बढ़ते दूसरे कोई प्रॉब्लम्स की ओर। इसमें भी हम लोग general profit and loss account departmental accounting बनाएंगे विद बैलेंस शीट। तो इसमें हम लोग को क्या इन्फॉर्मेशन दे रखी गई है, a business A and B private limited has two departments for the products offered by it, namely product A and B. मतलब कोई एक बिजनेस है A and B private limited के नाम से, इसमें दो डिपार्टमेंट्स हैं जो कि प्रोडक्ट्स बनाते हैं, प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी। उसके बेसिस पे हम लोग को क्या बनाना है, departmental trading account and profit and loss account और बैलेंस शीट बनानी है। किस ईयर में बनानी है, thirty first December twenty twenty one में। पहले हम लोग ने प्रॉब्लम्स में डिस्कस किया था कि हम लोग पहले थी ट्रेडिंग अकाउंट बनाया था, general profit and loss account बनाया था और बैलेंस शीट बनाई थी। पर यहाँ पे हम लोग को सिर्फ departmental trading and profit and loss account बनाना है एक साथ और बैलेंस शीट बनानी है। तो इसमें हम लोग को क्या इन्फॉर्मेशन दे रखी गई है, कैपिटल दे रखा गया है सेवेंटी वन लाख का, सेल्स दे रखी है प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी की fifty nine thousand, twenty nine thousand five hundred, purchases दे रखी गई है twenty thousand, ten thousand, stock दे रखा गया है first first two thousand seventeen, मतलब ये ओपनिंग स्टॉक है प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी का जो है two thousand three hundred twenty and two thousand one hundred thirty six. Salaries दे रखी गई है twenty thousand five hundred sixty और fifteen thousand four hundred forty की। एडवर्टीजमेंट हम लोग को दे रखा है सिक्स सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन का। डिस्काउंट अलाउड मिला है प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी को four hundred and two hundred का। ड्राइंग्स दे रखी गई है थ्री थाउजेंड की। बिल्डिंग की कॉस्ट दे रखी गई forty three thousand five hundred की। Equipments at W D V मतलब कि रिटर्न डाउन वैल्यू पर, तो प्रोडक्ट ए और बी का है eighteen thousand and seven thousand. Debtors और क्रेडिटर्स दे रखे गए हैं टेन थाउजेंड टू हंड्रेड और फाइव थाउजेंड थ्री नाइनटीन के। बैंक मतलब कैश कितना है फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का। रेंट एंड रेट्स दे रखा गया फिफ्टीन हंड्रेड एटी का। कैंटीन चार्जेस कितने हैं एट हंड्रेड सेवेंटी फाइव के। हीटिंग लाइटिंग एट हंड्रेड eighty का। इंश्योरेंस स्टॉक पे कितना है नाइन हंड्रेड फोर्टी पर। जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस हैं टू थाउजेंड सेवेंटी थ्री। ठीक है, ये इन्फॉर्मेशन हम लोग को मिल गई। इसमें हम लोग कुछ अपॉर्शमेंट करेंगे जब हम लोग trading profit and loss account बनाएंगे और कुछ इन्फॉर्मेशन हम लोग की जो है बैलेंस शीट में जाएगी। और एडिशनल इन्फॉर्मेशन हम लोग को क्या गिवन है, the following amounts were outstanding on the date of thirty first December two thousand twenty one. मतलब कुछ जो है अमाउंट आउटस्टैंडिंग है जो हम लोग को पे करना है, तो उसमें सैलरीज कितनी है वर्कर्स की प्रोडक्ट ए में और प्रोडक्ट बी की, प्रोडक्ट ए की है टू थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी और प्रोडक्ट बी की है वन हंड्रेड सेवेंटी। हीटिंग और लाइटिंग एक्सपेंसेस टू हंड्रेड की आउटस्टैंडिंग है जो हम लोग को पे करनी है। और कुछ क्या इन्फॉर्मेशन देखेंगे सेकंड पॉइंट में, the following expenses include the pre payments with respect to the given amounts. मतलब कि कुछ ऐसे एक्सपेंसेस है जिनका हम लोग पेमेंट पहले कर चुके हैं, तो उसमें जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस का पेमेंट हम लोग थर्टी थ्री रुपीज़ का पहले कर चुके हैं और रेंट और रेट्स का एक्सपेंसेस एटी रुपीज़ का पहले पे कर चुके पर पे कर चुके हैं। Closing stock thirty first December two thousand twenty one में क्या थी प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी की? प्रोडक्ट ए की थी एट ट्वेंटी एट हंड्रेड और प्रोडक्ट बी की थी two hundred four two thousand four hundred and fifty. Rate of depreciation equipment में कितना चार्ज हुआ है, ten percent on W D V method. और पांचवा पॉइंट हम लोग को क्या बोल रहा है, the managers of product A and product B are entitled to receive commission at five percent on the net profit. मतलब जो भी मैनेजर हो गए प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी पे कितना कमीशन उस पर रिसीव करेंगे, पाँच परसेंट करेंगे, जो हम लोग नेट प्रॉफिट निकालेंगे डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग और प्रॉफिट लॉस अकाउंट बनाकर। Managers commission is paid before the payment of departmental commission. जो मैनेजर का कमीशन होगा वो हम लोग डिपार्टमेंटल कमीशन पेमेंट से पहले कर देंगे। The following information should be considered for apportioning the various expenses between the two departments. अब हम लोग को क्या इन्फॉर्मेशन दे रखी गई है कि हम लोग अपॉर्शमेंट करने के लिए इस चीज़ों का जो है इस्तेमाल करेंगे इस बेसिस का, जिसमें नंबर ऑफ वर्कर्स होंगे जो हम लोग अपॉर्शमेंट में यूज़ करेंगे, एवरेज स्टॉक लेवल दे रखा गया है और फ्लोर एरिया दे रखा गया है प्रोडक्ट और बी का, तो ये बाद में अपॉर्शमेंट के समय हम लोग यूज़ करेंगे। फिर सेवन पॉइंट क्या दे क्या दे रखा है, the general administrative expenses should be incurred as per the processing of purchases and sales invoices. यहाँ पे मतलब जो भी जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस होगा वो किस पे प्रोसेसेस होगा, परचेजेस और सेल के इनवॉइस पे, दोनों इंक्लूड करके। तो आइए बढ़ते हैं सोल्यूशन की ओर। तो आइए सोल्यूशन देख लेते हैं। तो सोल्यूशन पर हमने फॉर्मेट बना लिया departmental trading and profit loss account, किस कंपनी का, A and B private limited का, किस ईयर के लिए बना रखा है, for the year ended on thirty first December two thousand twenty one. Debit credit side हम लोग ने नोट डाउन कर लिया है, पर्टिकुलर्स इन्फॉर्मेशन हम लोग के पास है, इसमें प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी कर लिया है उनका टोटल, पर्टिकुलर्स और product A and product B कर लिया है उसका टोटल हम लोग करेंगे। तो हम लोग का अब इन्फॉर्मेशन क्या दे रखी गई है, तो आइए इन्फॉर्मेशन में पहले हम देख लेते हैं। Opening trading general profit loss account बनाने के लिए पहले हम लोग को चाहिए होता है, इसमें परचेजेस चाहते हैं, ओपनिंग स्टॉक चाहिए होता है। तो यहाँ पे हम लोग ने ओपनिंग स्टॉक पहले देख लेते हैं। ओपनिंग स्टॉक कितनी दे रखी थी, two thousand two hundred twenty की प्रोडक्ट ए की और प्रोडक्ट बी की टू वन थर्टी सिक्स। तो हम लोग ने टोटल उसका कर लिया four thousand four hundred fifty six. और क्या दे रखा है, परचेजेस दे रखे प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी की ट्वेंटी थाउजेंड टेन थाउजेंड। तो ये हम लोग परचेजेस से लिख लेते हैं ट्वेंटी थाउजेंड टेन थाउजेंड, तो टोटल हो गया थर्टी थाउजेंड का। और इन्फॉर्मेशन हम लोग के क्या दे रखे दे सेल्स से रखी गई प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी की fifty nine thousand to twenty nine thousand five hundred. तो यहाँ पे हम लोग ने सेल्स भी लिख लिया फिफ्टी नाइन थाउजेंड और twenty nine thousand five hundred, total हो गया eighty eight thousand and five hundred. Closing stock अब हम लोग को उसमें निकालना होता है। क्लोजिंग स्टॉक हम लोग के पास गिवन है, यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक हमारे पास गिवन है twenty eight thousand five hundred और twenty four hundred five hundred fifty की। तो यहाँ आपने क्लोजिंग स्टॉक लिख लिया twenty eight thousand twenty eight hundred और two thousand four hundred fifty का, टोटल हो गया five thousand two hundred fifty. और कुछ इन्फॉर्मेशन हम लोग यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट के लिए निकालने के लिए ज़रूरी है नहीं, और कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग का टोटल क्रेडिट साइड जहाँ पे ज़्यादा दिख रहा है, जो कि है यहाँ पे प्रोडक्ट ए का sixty one thousand eight hundred. इसमें से हम लोग ओपनिंग स्टॉक का परचेजेस डिडक्ट कर लेंगे तो यहाँ हम लोग का बैलेंसिंग फिगर कितना आ जाएगा thirty nine thousand four hundred eighty, जो कि ग्रॉस प्रॉफिट हो जाएगा प्रोडक्ट ए का। यहाँ पे प्रोडक्ट बी का भी क्रेडिट साइड यहाँ पे हमको ज़्यादा दिख रहा है thirty one thousand nine hundred fifty का। उसमें से हम लोग ओपनिंग स्टॉक का परचेजेस डिडक्ट कर लेंगे twenty one thousand thirty six और परचेजेस टेन थाउजेंड का। तो यहाँ पे हम लोग का जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट प्रोडक्ट बी का कितना nineteen thousand eight hundred fourteen का, इसका टोटल हो जाएगा fifty nine thousand two hundred ninety four. तो हम लोग को बेसिकली ग्रॉस प्रॉफिट निकाल लिया हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट बनाकर। अब उसी departmental trading profit and loss account बनाएंगे जैसे हम लोग नेट प्रॉफिट निकालेंगे। तो ग्रॉस प्रॉफिट जो हम लोग कैरी डाउन करा था उसको हम लोग ब्रॉड डाउन कर लेंगे। यहाँ पे हम लोग ने इसको ब्रॉड डाउन कर लिया thirty nine thousand four hundred eighty और nineteen thousand eight hundred fourteen, total कितना हो गया five fifty nine thousand two hundred ninety four rupees का। अब हम लोग को यहाँ पे सैलरीज दे रखी गई है इंक्लूडिंग आउटस्टैंडिंग, मतलब जो सैलरीज थी उसमें जो है कुछ पैसे बाकी थे हम लोग को देने के लिए, तो उसका हम लोग यूज़ कर लेते हैं। तो सैलरीज थी प्रोडक्ट ए की ट्वेंटी फाइव हंड्रेड सिक्सटी और प्रोडक्ट बी की थी fifteen thousand four hundred forty. और आउटस्टैंडिंग कितना था, आउटस्टैंडिंग था हम लोग के पास यहाँ पे टू हंड्रेड फिफ्टी और वन हंड्रेड सेवेंटी का, तो वो उसमें एडिशन हो जाएगा सैलरीज में, तो टोटल उसका कितना हो जाएगा twenty thousand one hundred eighty और fifteen thousand one six hundred ten, तो टोटल हो जाएगा thirty six thousand four hundred and twenty. अब हम लोग के पास एडवर्टीजमेंट कितना दे रखा था, एडवर्टाइजिंग हम लोग के पास सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन, वो किसी बीच किसी में अपॉर्शमेंट होगी, तो एडवर्टीजमेंट हम लोग को जैसे पता है कि अपॉर्शन होती है सेल्स के रेशियो में, तो सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन हम लोग को दे रखा गया है। यहाँ पे सेल्स प्रोडक्ट ए की थी fifteen nine fifty nine thousand और प्रोडक्ट बी की थी twenty nine thousand five hundred, total था eighty eight thousand five hundred. तो यहाँ पे अपॉर्शनमेंट कर लेंगे सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन को, तो यहाँ पे टोटल हो जाएगा फोर हंड्रेड टेन और प्रोडक्ट बी को सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन से जो है अपॉर्शनमेंट कर लेंगे ट्वेंटी नाइन सेल्स के बेस रेशियो में, twenty nine thousand five hundred divided by उसका टोटल सेल्स का एटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो टोटल हो जाएगा हम लोग को टू हंड्रेड फाइव रुपीज़। तो ये हम लोगों ने नोट कर लिया है एडवर्टीजमेंट में अपॉर्शनमेंट करके फोर हंड्रेड टेन और टू हंड्रेड फाइव, टोटल कितना हुआ सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन। अब डिस्काउंट अलाउड दे लिख हैं, डिस्काउंट अलाउड प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी को कितना दे रखा गया फोर हंड्रेड और टू हंड्रेड का, तो डिस्काउंट अलाउड जो है कोई भी अपॉर्शनमेंट नहीं होगा, तो हम लोग फोर हंड्रेड टू हंड्रेड लिख लिया है, तो वो हो जाएगा टोटल सिक्स हंड्रेड का। Rent and rates, rent and rates हम लोग को दे रखा है कितना फिफ्टीन हंड्रेड एटी एट, तो ये हम लोग को किस अपॉर्शनमेंट में होना है। रेंट एंड रेट्स बेसिकली होता है फ्लोर एरिया के बेसिस पर अपॉर्शनमेंट होता है कि कितना जो है डिपार्टमेंट ने कितना जो है एरिया कैप्चर कर रखा है, तो उसके बेसिस पे हम लोग रेंट डिवाइड होता है। तो फ्लोर एरिया ए और बी का दे रखा है four thousand two hundred four thousand and two thousand का, तो टोटल कितना हुआ सिक्स थाउजेंड का। तो अगर हम लोग को rent and rates floor area के बेसिस पे अपॉर्शनमेंट करेंगे तो fifteen hundred divided by four thousand four thousand six thousand कह ले या तो फोर बाय सिक्स कर सकते हैं। उसको हमने फोर बाय सिक्स कर लिया तो टोटल कितना आ गया वन वन थाउजेंड, और उसी फिफ्टीन हंड्रेड को जो है अपॉर्शनमेंट कर लिया टू बाय सिक्स रेशियो में, तो कितना हो गया फाइव हंड्रेड का। तो अब हम लोगों ने यहाँ पे इसको अपॉर्शनमेंट कर लिया है, rented rate one thousand five hundred, total हो गया फिफ्टीन हंड्रेड का। अब हम लोग को क्या गिवन है, अब हम लोग को दे रखा गया कैंटीन चार्जेस। कैंटीन चार्जेस हम लोग को कितने दे रखी गई है, eight hundred and seventy five rupees की। और रेंट और रेट्स में पहले हम लोग के पास प्रीपेड कुछ बचा हुआ था तो हम लोग पहले पे कर चुके थे, तो वो हम लोगों ने उसमें से डिडक्ट कर लिया था, तो टोटल आ गया था फिफ्टीन हंड्रेड। हम लोगों ने उसको अपॉर्शमेंट करा था। तो अब बेसिकली हम लोग कैंटीन चार्जेस कैंटीन चार्जेस हम लोग को किस किस पे एलोकेट हो, किस पे अपॉर्शमेंट होती है, कैंटीन चार्जेस होती है नंबर ऑफ वर्कर्स पे। तो नंबर ऑफ वर्कर्स कितने दे रखे गए हैं, नाइन और सिक्स, मतलब कितने लोग जो है काम कर रहे हैं उसके बेसिस पे जो है अपॉर्शमेंट होता है। तो उसको हम लोग अपॉर्शमेंट कर लेते हैं नंबर ऑफ वर्कर्स को। तो एट हंड्रेड सेवेंटी फाइव को nine is to six ratio में हम लोग अपॉर्शमेंट कर लेते हैं, तो टोटल नाइन बाई फिफ्टीन हो गया, तो इसका आ गया फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब उसी एट सेवेंटी फाइव को सिक्स बाई फिफ्टीन हो गया, तो टोटल कितना आ गया थ्री हंड्रेड फिफ्टी। तो अब वैसे टू फाइव टू फाइव और थ्री फिफ्टी को हम लोग नोट डाउन कर लेते हैं, फाइव टू फाइव और थ्री हंड्रेड फिफ्टी, तो टोटल हो गया एट हंड्रेड सेवेंटी फाइव। अब हम लोग को क्या दे रखा गया है, अब हम लोग को दे रखा गया heating and lighting. Heating lighting दे रखी गई एट हंड्रेड एटी रुपीज़ की। Heating lighting eight hundred eighty rupees की दे रखी थी, पर उसमें कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन भी थी कि वो हम लोग ट्वेंटी रुपीज़ का जो है आउटस्टैंडिंग हो चुका है। तब हीटिंग में आउटस्टैंडिंग हम लोग जो है मतलब पे कर चुके हैं। तो heating lighting eight hundred eighty plus twenty हो जाएगा, टोटल कितना हो जाएगा नाइन हंड्रेड। मतलब जो अपॉर्शमेंट करेंगे हीट हीटिंग लाइटिंग का वो किस पे अपॉर्शमेंट करेंगे, नाइन हंड्रेड रुपीज़ पे। किस बेसिस पे करेंगे, फ्लोर एरिया। फ्लोर एरिया कितना था हम लोग का, फोर थाउजेंड सिक्स थाउजेंड पे था, तो हम लोग उसको फोर बाय सिक्स भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग ने nine hundred into four by six कर लिया, तो टोटल कितना हो गया सिक्स हंड्रेड। इस नाइन हंड्रेड को जो है हमने अपॉर्शमेंट कर लिया तो कितना हो गया थ्री हंड्रेड। अब हम लोग के पास हीटिंग एंड लाइटिंग को हम लोग ने सिक्स हंड्रेड थ्री हंड्रेड लिख लिया, टोटल कितना हो गया नाइन हंड्रेड का। अब हम लोग के पास क्या इन्फॉर्मेशन गिवन है, इंश्योरेंस ऑफ स्टॉक दे रखा गया नाइन हंड्रेड फोर्टी का। अब जो insurance of stock nine hundred forty का दे रखा गया वो भी हम लोग अपॉर्शमेंट कर लेते हैं। वो किस बेसिस पर अपॉर्शमेंट होगा, वो होगा एवरेज स्टॉक लेवल पर। तो एवरेज स्टॉक लेवल हम लोग को कितना दे रखा था, एवरेज स्टॉक लेवल हम लोग को दे रखा था twenty five hundred and twenty two hundred का, मतलब total four thousand and seven hundred का।
लैस करना आता है।
क्या करना आता है?
लैस।
हाँ।
तो अब हम लोग इसको अपॉर्शमेंट कर लेते हैं इंश्योरेंस स्टॉक को। तो हमने अपॉर्शमेंट कर लिया है नाइन फोर्टी को ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और फोर्टी सेवन थाउजेंड। अब डिवाइड करेंगे तो टोटल का आ जाएगा हम लोग को फाइव हंड्रेड का। अब उसी को twenty two hundred forty seven thousand हम लोग कर लिया है तो टोटल हो गया फोर हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ का। तो अब हमने इसको नोट डाउन कर लिया है five hundred and four hundred forty, तो टोटल हो गया नाइन हंड्रेड फोर्टी रुपीज़।
ना कभी नहीं।
अब जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस हम लोग को कितना दे रखा गया है, वो दे रखा है two thousand hundred and seventy three rupees का।
तो दोबारा इंस्टॉल किया था, इंस्टॉल करके
अब उस जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में बता रखा था एडिशनल फॉर्मेशन कि हम लोग ने जो है यहाँ पे थर्टी थ्री रुपीज़ का पहले प्रीपेमेंट कर चुके हैं, तो अब उसमें से हम लोग डिडक्ट कर लेते हैं।
इसको दोबारा इंस्टॉल इसका हुआ था दोबारा इसको सुनो, इसको सुनो, रिफ्रेश करके इसको मिनिमाइज करके या रुको, इसको कट करो, ठीक है, सेव करो पहले, minimise कर लो, cut करो और रीस्टार्ट करके देखो, फिर बताऊंगा।
उस two thousand seventy three rupees में से हमने thirty three rupees prepaid pay कर दिया है, तो टोटल हो गया two thousand and forty rupees का। तो वो किस बेसिस पे अपॉर्शमेंट होगा, वो होगा total of sales and purchases पर, क्योंकि जैसा एडिशनल फॉर्मेशन हम लोग को गिवन थी कि general administrative expenses should be incurred as per the processing of purchases and sales invoices, तो उसको हम लोग ने टोटल परचेजेस और सेल्स के इनवॉइसेस को हम लोग ने एडिशन कर लिया है।
क्या पता वो क्या
और हम लोग की परचेजेस और सेल्स कितनी थी, fifty nine thousand and twenty nine twenty nine hundred five hundred, और परचेजेस थी twenty thousand and ten thousand की।
इसको इंस्टॉल करके फिर इंस्टॉल करो।
तो प्रोडक्ट ए की
दूसरा वर्जन करूँगा।
फिफ्टी नाइन थाउजेंड और twenty thousand total seventy nine thousand हो जाएगी परचेज और सेल्स प्रोडक्ट ए की, और प्रोडक्ट बी की हो जाएगी twenty nine thousand five hundred plus ten thousand, total thirty nine thousand five hundred. तो अब हम लोग देख लेते हैं कि हम लोग ने इसी बेसिस पे एलोकेट करा है कि नहीं करा है। हम लोग ने इसी बेसिस पे एलोकेट करा है सेवेंटी नाइन थाउजेंड और thirty nine thousand five hundred, उसका टोटल होगा one lakh eighteen thousand five hundred का, जो कि अपॉर्शमेंट करने के बाद हम लोग देख लेते हैं क्या टोटल आता है। तो ट्वेंटी थाउजेंड हंड्रेड फोर्टी को हम लोग ने सेवेंटी नाइन थाउजेंड और one lakh eighteen one lakh eighteen thousand five hundred से हम लोग डिवाइड करेंगे तो टोटल आ जाएगा one thousand three hundred sixty का। और फिर इसको अपॉर्शमेंट करेंगे टोटल सेल्स और परचेजेस में, तो इसका आ जाएगा हम लोग का six hundred and eighty rupees. तो अब हम लोगों ने इसको भी इनपुट कर लिया है एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस को। तो थर्टीन हंड्रेड सिक्सटीन और सिक्स हंड्रेड एटी हम लोग लिया, जो कि हो गया two thousand and forty rupees. अब डेप्रिसिएशन हम लोग को कितना गिवन था? Rate of depreciation charge on equipment is ten percent based on W D V method. तो जो हम लोग को डेप्रिसिएशन निकालना था इक्विपमेंट्स पे वो टेन परसेंट के बेस निकालना था, और यहाँ पे इक्विपमेंट्स हम लोग को दे रखे हैं जो डब्ल्यू डी वी मेथड पे पहले से ही है एटीन थाउजेंड और सेवन थाउजेंड पर। तो यहाँ आप लोगों के डेप्रिसिएशन निकालने के बाद टोटल कितना आएगा, एटीन थाउजेंड पे ten percent depreciation eighteen hundred आ जाएगा, और सेवन थाउजेंड पे टेन परसेंट डेप्रिसिएशन निकालने पर सेवन हंड्रेड आ जाएगा। एटीन थाउजेंड पे टेन परसेंट निकाला एटीन हंड्रेड, और सेवन थाउजेंड पे टेन परसेंट डेप्रिसिएशन निकाला सेवन हंड्रेड। तो ये हम लोगों ने यहाँ पे नोट डाउन कर लिया है। तो टोटल हो गया कितना हम लोग का ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का। अब मैनेजर्स कमीशन हम लोग को क्या बोला गया था, मैनेजर कमीशन की इंफॉर्मेशन दे रखी गई थी कि the managers of product A and product B are entitled to receive commission at five percent of the net profit. मतलब नेट प्रॉफिट पे हम लोग पाँच परसेंट जो कमीशन निकालेंगे वो हम लोग का जाएगा इस पर मैनेजर्स कमीशन पर। तो हम लोग उस पर निकाल लेते हैं। तो मैनेजर्स कमीशन हम लोग निकालेंगे किस पे, twelve thousand eight hundred seventy five और product B eight hundred and twenty nine पर। तो पाँच परसेंट हम लोग इस पर निकाल लेते हैं तो कितना आ जाएगा six hundred four rupees approx, और प्रोडक्ट बी पे निकालेंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टी वन रुपीज़ अप्रॉक्स। हम लोगों ने डेप्रिसिएशन और इक्विपमेंट्स पे जो है इक्विपमेंट्स और डेप्रिसिएशन निकाल लिया था eighteen hundred and seven hundred का, टोटल हो गया था ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का। अब लोग मैनेजर्स कमीशन निकाल लेते हैं। मैनेजर्स कमीशन के लिए हम लोग के लिए बोला गया था the fifth point में the managers of product A and B are entitled to receive commission at five percent of the net profit. Managers commission is paid before the payment of departmental commission. तो जो मैनेजर्स का प्रोडक्ट ए और बी का जो है कमीशन रिसीव करेंगे वो किस पे रिसीव करेंगे, पाँच परसेंट नेट प्रॉफिट पर। और जो मैनेजर्स कमीशन वो पे होगा before the payment of departmental commission. तो हम दोनों जो है नेट प्रॉफिट पे मैनेजर्स कमीशन निकाल लिया है फाइव परसेंट का।
जो कि है टोटल एक है twelve thousand seventy five जो प्रोडक्ट ए पे यूज़ होगा उस पर फाइव परसेंट हम लोग निकालेंगे तो वो हो जाएगा total six hundred and four rupees. और प्रोडक्ट बी जो हम लोग एट ट्वेंटी नाइन रुपीज़ पे फाइव परसेंट निकालेंगे तो वो हो जाएगा फोर्टी वन रुपीज़ अप्रॉक्स। तो इसको हम लोग इंक्लूड कर लेंगे अपने departmental trading profit loss account में। तो यहाँ पर हमने लिखा सिक्स हंड्रेड फोर रुपीज़ और फोर्टी वन रुपीज़, टोटल हो गया six hundred and forty five rupees. तो अब हम लोगों ने सारी जो है एंट्रीज नेट प्रॉफिट निकालने के लिए जो department trading profit loss account में सब इंक्लूड कर ली है, और कुछ इन्फॉर्मेशन तो ऐसे मुझे लग नहीं रही कि जहाँ पे इंक्लूड होगी। तो यहाँ पे जैसे हम लोग ग्रॉस प्रॉफिट देख रहे हैं, ग्रॉस प्रॉफिट यहाँ पे हम लोग को ज़्यादा लग रहा है thirty nine thousand four hundred eighty rupees. Product B का है nineteen thousand eight hundred fourteen rupees, total है five fifty nine thousand two hundred ninety four rupees. अब इसमें से हम लोग यहाँ पे salary, advertisement, discount, rent and rates, canteen, heating, insurance, general depreciation और मैनेजर्स कमीशन यहाँ से लेस कर लेते हैं। तो यहाँ का बैलेंस हम लोग का ग्रॉस प्रोडक्ट ए में ग्रॉस नेट प्रॉफिट क्या आ जाएगा, नेट प्रॉफिट आ जाएगा हम लोग का eleven thousand four hundred seventy one rupees. और ऐसे ही यहाँ के क्रेडिट साइड का प्रोडक्ट भी ज़्यादा है nineteen thousand eight hundred fourteen rupees. इसमें से भी हम लोग ये सारे पर्टिकुलर्स हम लोग लेस कर लेते हैं प्रोडक्ट बी से, तो यहाँ पे हम लोग का नेट प्रॉफिट आ जाएगा seven hundred eighty eight rupees. तो इन दोनों का जो भी सब टोटल होगा वो हम लोग यहाँ पे इंक्लूड कर लेंगे। तो यहाँ हम लोग का टोटल नेट प्रॉफिट जो हो जाएगा twelve thousand two hundred and fifty nine rupees का। आइए फिर हम लोग नेक्स्ट बनाते हैं बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट हम लोग बना रहे हैं as at thirty first December two thousand twenty में। तो यहाँ पे हम लोग ने यहाँ पे फॉर्मेट बना लिया, particulars, note number, figures at the end of thirty first December two thousand twenty. तो यहाँ पे इक्विटी लाइबिलिटीज़ हम लोग ने यहाँ पे लिख लिया है, शेयर होल्डर्स फंड, यहाँ पे शेयर कैपिटल अब लोग बात करेंगे। तो शेयर कैपिटल में हम लोग के पास कैपिटल गिवन है क्वेश्चन में सेवेंटी वन थाउजेंड की, और क्या कैपिटल में इंक्लूड हो रहा है, कैपिटल में ड्राइंग्स इंक्लूड हो रही है थ्री थाउजेंड की। तो हम लोग कैपिटल से ड्राइंग लेस कर देंगे। यहाँ पर मैं कैपिटल लिखा सेवेंटी वन थाउजेंड, उसमें से ड्राइंग्स लेस करी थ्री थाउजेंड की, तो हम लोग के टोटल शेयर कैपिटल कितने हो गई, टोटल शेयर कैपिटल हो गई सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज़ की। अब हम लोग का नेक्स्ट आता है रिजर्व एंड सरप्लस। तो रिजर्व सरप्लस हम लोग देख लेते हैं। रिजर्व सरप्लस में हम लोग का नेट प्रॉफिट कितना निकला था, नेट प्रॉफिट हम लोग निकला था eleven thousand four hundred seventy one rupees और seven hundred eighty eight rupees, total हो गया twelve thousand two hundred and fifty nine rupees का। तो टोटल हम लोग ने यहाँ पे रिजर्व एंड सरप्लस लिख लिया है eleven thousand four hundred seventy one rupees और seven eighty eight rupees, total two thousand fifty nine rupees. ये हम लोग ने यहाँ पे जो है रिजर्व सरप्लस में हम लोग का इंक्लूड हो गया। करंट लाइबिलिटीज हम लोग पास कुछ है नहीं तो हम लोग ने इसको नील कर दिया है। करंट लाइबिलिटीज यहाँ पे ट्रेड क्रेडिटर्स हम लोग को कितने दे रखे गए हैं क्वेश्चन में, यहाँ पे ट्रेड पे ट्रेड पेबल्स दे रखे हैं five thousand three hundred nineteen rupees का, तो ये हम लोग अपने बैलेंस शीट में इंक्लूड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने ट्रेड पेबल्स ब्रैकेट में क्रेडिटर्स करके इंक्लूड कर लिया है five thousand three hundred nineteen rupees का। अदर करंट लाइबिलिटीज़ हम लोग की कौन कौन सी हैं? अदर करंट लाइबिलिटीज़ में हम लोग की है आउटस्टैंडिंग सैलरीज जो हम लोग को देना बाकी था, उस वो थी टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ और वन हंड्रेड सेवनटीन रुपीज़ थी, तो टोटल हो गई फोर हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ की। Outstanding heating and charge lightning था ट्वेंटी रुपीज़ का जो हम लोग को देना बाकी था। आउटस्टैंडिंग कमीशन था सिक्स हंड्रेड फोर रुपीज़ और फोर्टी वन रुपीज़ का, टोटल हो गया six hundred forty five rupees. तो टोटल हो गया हम लोग का इनका one thousand hundred eighty five rupees का, जो कि हम लोग ने यहाँ पे लिख लिया है। तो टोटल हो गया बैलेंस शीट ऐसे एसेट इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ का eighty six thousand six hundred and sixty three rupees. अब एसेट साइड्स की हम लोग बात कर लेते हैं। एसेट साइड्स में हम लोग यहाँ पे लिखते हैं फर्स्ट नॉन करंट एसेट्स, उसके अंदर फिक्स एसेट्स कौन कौन से हैं। तो क्वेश्चन में हम लोग के पास फिक्स एसेट्स क्या क्या थे? क्वेश्चन में हम लोग के पास देखा था बिल्डिंग्स एंड इक्विपमेंट्स, तो इसका हम लोग नोट्स टू अकाउंट बनाएंगे। नोट्स अकाउंट्स में यहाँ पर हमने बिल्डिंग की कॉस्ट लिख दी है फोर्टीन थ्री थाउजेंड रुपीज़ की, इक्विपमेंट्स दे रखा था एटीन थाउजेंड का और सेवन थाउजेंड का, तो टोटल हो गया कितना ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। उस पर डेप्रिसिएशन लगा था हम लोगों का, डेप्रिसिएशन कितना था eighteen hundred and seven hundred का, तो टोटल दोनों डिपार्टमेंट्स का हो गया ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, तो टोटल हो गया twenty two thousand five hundred rupees का। तो अब इन दोनों का टोटल कर लेते हैं बिल्डिंग और इक्विपमेंट्स का, तो forty three thousand plus twenty two five hundred equal to sixty five thousand five hundred rupees. तो हम लोग ने यहाँ पे इंटेंजिबल एसेट्स लिख लिया है sixty five thousand five hundred, और ये किस नोट नंबर पे है, नोट नंबर फोर पे, ये हम लोग ने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। इंटेंजिबल एसेट्स, गुडविल, पेटेंट्स ऐसा कुछ नहीं, तो हम लोगों ने इसको नील कर दिया है। नॉन करंट एंड इन्वेस्टमेंट्स कुछ नहीं है, तो हम लोगों ने उसको भी नील कर दिया है। करंट एसेट्स, इसमें इन्वेंट्रीज हम लोग की क्या दे रखी गई है, इन्वेंट्रीज हम लोग को क्वेश्चन में दे रखी गई थी stock two thousand three hundred twenty rupees product A का और two thousand one hundred thirty six rupees का, तो टोटल क्लोजिंग स्टॉक हो गया ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ का, क्लोजिंग स्टॉक हो गया two thousand four hundred fifty rupees का, तो टोटल हो गया five thousand two hundred and fifty rupees, जो हम लोग यहाँ पे बैलेंस शीट में लिख लेंगे five thousand two hundred and fifty rupees. के बाद हम लोग लिखते हैं ट्रेड रिसीवेबल्स डेप्टर्स का, तो डेप्टर्स हम लोग के पास क्वेश्चन में कितने मेंशन थे, डेप्टर्स हम लोग पर क्वेश्चन मेंशन थे ten thousand two hundred rupees के, तो ये हम लोग अपने बैलेंस शीट में इंक्लूड कर लेते हैं एसेट साइड्स में।
Ten thousand two hundred इसको हम लोगों ने इंक्लूड कर लिया है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स, मतलब उसमें बैंक के कंपनी के पास कैश या बैंक कितना हम लोग के पास था, तो बैंक हम लोग के पास दे रखा था five thousand six hundred rupees का। तो यहाँ पे कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स उसके अंदर बैंक हम लोग इंक्लूड कर लेते हैं five thousand six hundred rupees. Other current liability current assets, other current assets में हम लोग के पास क्या क्या थे, हम लोग ने करंट एसेट्स में थे जितने हम लोग ने पहले पेमेंट कर चुके हैं थे, तो हम लोग ने जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस का पेमेंट कर चुके थे थर्टी थ्री रुपीज़ का। रेंट एंड डेट्स हम लोगों ने क्वेश्चन में पढ़ा था कि हमने प्री पेमेंट कर दिया था कितना, एटी रुपीज़ का, तो टोटल हो गया इनका वन हंड्रेड थर्टीन रुपीज़। तो हम लोग ने अदर करंट असेट्स यहाँ पे नोट नंबर दे रखा गया है फाइव सिक्स हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे हमने सिक्स दे रखा वन हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ का। तो टोटल यहाँ का हम लोग ने एसेट साइड से हम लोग ने टोटल लायबिलिटी साइड का टोटल हम लोगों ने कर ही लिया था eighty six thousand six hundred thirty three rupees का। एसेट साइड का भी टोटल हम लोग कर लेते हैं sixty five thousand five hundred, five thousand two hundred fifty, ten thousand two hundred, fifty six hundred और वन हंड्रेड थर्टीन रुपीज़। तो टोटल हो गया eighty six thousand six hundred and thirty three rupees का। तो यहाँ पे बेसिकली हम लोग ने यहाँ पे क्या क्या प्रिपेयर करा, यहाँ पे हम लोग प्रिपेयर करा departmental trading profit loss account और बैलेंस शीट, जिसका हम लोगों ने जो है पहले नेट प्रॉफिट निकाला, फिर उसके बाद बैलेंस शीट बनाया। बैलेंस शीट भी हम लोग का टोटल मैच हो चुका है, तो मतलब हम लोग का आंसर सही है यहाँ पर। तो इस वजह से हम लोग ने पहला न्यूमेरिकल पढ़ा जिसमें हम लोग डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग बनाया, general profit and loss account बनाया और बैलेंस शीट बनाई थी। दूसरा न्यूमेरिकल हमने पढ़ा जिसमें हम लोगों ने departmental trading profit loss account बनाया और बैलेंस शीट बनाया। तो आज की वीडियो में आज इतना ही, और हम हमारी बुक पढ़नी है तो आप हमारे बुक परचेज़ कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। Thank you.